इसको लेके हम लोगों ने अग्रिहत तैयारिया की थी पहले से और हमारे जितने भी फील्ड के अधिकारी हैं उनको इस संबन्द में संसिटाइज कर दिया गया था और उनकी लगातार सभी स्केटोंडर्स जैसे धार्विक नेता हैं पीस कमीटी के मेंबर्स हैं, डिजिटल रॉलिंटियर्स हैं और सिबिल डिफेंस के लोग हैं उनके साथ लगातार वारता चल रही थी और मैं पुनह ही असपस्ट करना चाहूंगा कि CAA एक ऐसी एक ऐसा रूल है जिसके साथ किसी के साथ कोई नागरिक्ता किसी की जानी नहीं एक एक एनेबलिंग प्रोविजन है जिससे कि किसी को नागरिक्ता दी जाएगी और वो ऐसे लोगों की जो हमारे पडोसी देशों से धार्मिक कारणों से परेशान होके यहां आए उनकी संख्या भी बहुत कम है और इसका व्यापक असर भी दिख रहा है सभी धार्मिक ने कानून विवस्था बनाए रखने का प्रश्ण है इसके लिए हम लोग ने 179 कमपनी PSE 100 कमपनी हमें CEPA भी मिली हुई है चुनाओ के दिश्टिगर उसका उपयोग कर रहे हैं इसके अलावे जितने भी तकनिकी संसादे में हमारे CCTV है हमारे drone camera है हमारे binoculars है अन्य जो तैया अधिकारियां एक संवेदनशीर प्रकरण को डील करने की होती है वो चीजे हो रही है सेक्टर स्कीम के अतहस सभी लोग लगातार ब्रवनशील है अभी तक कहीं से कोई अपरियग रखना की सुचना नहीं है और मुझे पूरा विश्वास है कि हमारी जो सशक्त एक टीम है फिलिड में मैजिस्ट्रेट्स की पुलिस अधिकारियों की वो इस्कूरिय प्रकरण को लोगों के साथ मिल बैटके निपटा लेंगे और आने वाले समय में यहां किसी की तरह की कानून दूरस्था फुद नहीं होने दी जाए ऐसे अस्थान जहां पहले दिखते हुई थी या कुछ जो समवेदंशील अस्थान हम लोगों ने चिन्नित किये हैं या कुछ समवेदंशील और इस तरह के उपदरुई कत्तों के पहचान भी हम लोगों ने किये हैं उन पे लगातार और सतर्ग दिश्टी हैं हमारी डिप्लाइमेंट जो फील में वो उसी के मद्दे न करने की कोशिक्स करेगा आम यंता पे रिमर्फालानी की कोशिक्स करेगा तो हम उस पर कठोर कारवाई करेंगे तथा साथ ही हमारे मुख्याले तथा सभी फील्ड लेवल पे सोशल मीडिया की मौनिटरिंग भी राउंड अ क्लॉक की जा रहे हैं हमारे अधिकारी चीजों क को देख रहे हैं डीजीपी मुख्याले अस्तर से भी जो कंट्रोल रूम है इसमें एक राजपतित अधिकारी के ने तुम्हें चीजों को मौनिटर किया जा रहा है